नमस्कार, मैं हूं परिधि और आप देख रहे हैं प्रदेश बुलेटिन, जिसमें हम आपको बताएंगे हमारे प्रदेश की तमाम बड़ी खबरें। तो रुक करते हैं आज की खबरों की ओर। ग्वालियर के स्थानीय दर्पण मिनी स्टेडियम पर खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा महादजी सिंधिया हॉकी एकेडमी के संयुक्त तत्वाधान में महादजी सिंधिया की जयंती के अवसर पर दर्पण हॉकी फीडर सेंटर एवं छतरी बाजार हॉकी फीडर सेंटर के मध्य प्रदर्शन मैच खेला गया। रेत परिवहन करने वाले वाहनों को खड़ा करने के लिए नेमावर रोड पर दूधिया के पास स्थान दिया गया है। इंदौर में रेत लेकर आने वाले सभी डंपरों को यहां खड़ा किया गया। दरअसल बाईपास के यातायात को व्यवस्थित करने के लिए प्रशासन द्वारा यह अहम कदम उठाया गया है। इससे देवगुराड़िया और बाईपास से यातायात का दबाव भी कम हुआ। रेती मंडी में डंपरों की पार्किंग शुरू हो गई।
करीब बीस दिन पहले हम सभी लोग, हमारे मंडल अध्यक्ष, वहाँ के सरपंच और मैं स्वयं, मतलब हम सारे जनप्रतिनिधियों के साथ कलेक्टर साहब से मिले थे। और आपने देखा होगा कि देवगुराड़िया के आसपास और उसके आसपास की कॉलोनी और अपना देवगुराड़िया मेन रोड, यहाँ पर मतलब बड़ी संख्या में ट्रक यहाँ रेती के खड़े रहते थे। लगातार हम लोग शिकायत करते थे पुलिस प्रशासन से और अन्य जगह पे, तो वो हमेशा मतलब वो जगह की समस्या बता करके वो हट नहीं पा रही थी। फिर हम लोगों ने, मैंने स्वयं ने ही एक जगह ढूंढी और जो वो दूधिया के पास में एक जगह है, करीबन पंद्रह एकड़ जगह, वो जगह ढूंढी हमने। जगह ढूंढ करके मैं समझता हूँ कि कलेक्टर साहब से हम लोग मिले वहाँ पर नेहरू पार्क के अंदर, जहाँ पर इसका ऑफिस है, मतलब अपना नगर निगम का, वहाँ बैठक हुई। बैठक के बाद कलेक्टर साहब को हमने बताया कि साहब ये बड़ी समस्या है। उन्होंने तुरंत, हमने जिस तरह से बताया उनको, वो ज़मीन कहाँ पर है, कैसी ज़मीन है, और निश्चित है कि कलेक्टर साहब ने पंद्रह दिन के अंदर, आठ सात या आठ दिन के अंदर उन्होंने मौका देखा, मौका देके पूरी टीम के साथ गए और तुरंत वहाँ पर जो भी अतिक्रमण था, छोटा मोटा था, जो ज़मीन थी, उसका तुरंत उन्होंने जो है वहाँ से हटा के, अतिक्रमण वगैरह हटा के सारे ट्रक्स, वो ऑपरेटर भी थे हमारे साथ, जब उनसे मिले थे तो उसके अध्यक्ष वगैरह हमारे रेती मंडी के वो लोग भी हमारे साथ गए थे जब कलेक्टर साहब से मिले थे। और वो मैं समझता हूँ आठ दिन के अंदर उन्होंने सारा हटा करके और वहाँ पर रेती मंडी शिफ्ट कर दी। अब उसको हम विधिवत वहाँ पर उसका मोरम गिट्टी डलवा करके उसको लेवल करा रहे हैं और लेवल कराने के बाद विधिवत उसका करीब दस से पंद्रह दिन के अंदर विधिवत उसका लोकार्पण हम लोग करेंगे। और मैं समझता हूँ इंदौर की एक बहुत ज्वलंत समस्या थी, वो हमारी हल हो गई है।
देखिए, रेती मंडी से संबंधित बहुत दिनों से, सालों से एक शिकायत चली आ रही थी, जिसको लेके सभी से चर्चा करके हम लोगों ने रेती मंडी का एक स्थान फिक्स किया और जो एसोसिएशन थी उनसे बातचीत करके वहाँ पर सुविधाएं विकसित करी और उसको शिफ्ट भी करा दिया गया है। तो निश्चित रूप से जो बहुत सालों से एक शहर को परेशानी का सामना करना पड़ता था, जो डंपर सारे बाईपास पे देवगुराड़िया के आसपास खड़े रहते थे, उनसे न केवल ट्रैफिक को असुरक्षा उत्पन्न होती थी बल्कि ट्रैफिक में कहीं न कहीं वो बाधा भी बनते थे और सुरक्षा की दृष्टि से भी घातक थे। तो मुझे लगता है बहुत बड़ी समस्या का निदान हुआ है और इसके लिए निश्चित रूप से जिन्होंने इसमें सहयोग किया सभी लोग बधाई के पात्र। देखिए, जब मुझे लगता है कि जब वो बाईपास पे खड़े होते थे तो वहाँ तो सुख सुविधाओं के नाम पर कुछ भी नहीं होता था और दूसरों को असुविधा ही फैलाने का काम करते थे। और जहाँ पर हम लोगों ने उनको खड़ा किया है वहाँ पर लेवलिंग भी करी है, लाइट की व्यवस्था भी करी है। अगर अन्य कोई भी मांग करी जाएगी उनके द्वारा तो मुझे लगता है वो लोग स्वयं सक्षम हैं। शुल्क भी उनके द्वारा कुछ निर्धारित करके और उस शुल्क से वहाँ का विकास कराया जा सकता है। जो पहले जैसे खड़े होते थे उससे तो बहुत अधिक सुविधाएं उनको अभी प्राप्त हो रही है।
भोपाल के भदभदा पुल के पास अवैध कब्जे को नगर निगम प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने हटा दिया। आज लगातार तीसरे दिन भी कार्रवाई जारी रही। इस मामले में सियासत लगातार देखने को मिल रही है। अतिक्रमण हटाने से एक दिन पहले Digvijaya Singh बस्ती में रह रहे लोगों से मुलाकात करने पहुंचे। कार्रवाई के तीसरे दिन बाद आज पीसी शर्मा मानव अधिकार आयोग पहुंचे और ज्ञापन देकर कार्रवाई को रोकने की मांग की है।
यहाँ अपना आवेदन दिया है और उनसे मांग की है कि जो कार्रवाई चल रही है वहाँ पर लोगों को कुछ नहीं दे रहे हैं, स्कूल के बच्चे दसवीं या बारहवीं की परीक्षा नहीं दे पा रहे हैं, लोगों को खाने को वहाँ मिल नहीं रहा, पानी के टैंकर नहीं आ रहे हैं, बिजली का कनेक्शन काट दिया है, पानी का कनेक्शन काट दिया है। ये सब चीज़ों का लिख के हमने आज मानव अधिकार आयोग को यहाँ दिया है और उनसे आग्रह किया है कि आज ही इनको नोटिस दिया जाए, इस पूरी कार्रवाई को रोकने की हमने मांग की है।
आगामी Loksabha Chunav दो हज़ार चौबीस की तैयारियों को लेकर राजनीतिक पार्टियां मैदान में उतर चुकी है। वहीं कई समाज और सामाजिक संगठन भी इस Loksabha Chunav में कूद चुके हैं। इसी क्रम में प्रदेश की राजधानी भोपाल में विश्वकर्मा समाज ने पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी एवं सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने आगामी Loksabha Chunav में टिकट की मांग की। इसके लिए हमने पार्टी पदाधिकारियों से संपर्क भी किया है। उज्जैन के बेगम बाग में रहने वाले दो बदमाशों ने महाकाल क्षेत्र की होटल में घुसकर मैनेजर और कर्मचारियों के साथ मारपीट की है। इस दौरान बदमाशों ने एक महिला के घर में घुसकर उसके ससुर और परिजनों को भी पीटा। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। महाकाल पुलिस ने एक आरोपी को हिरासत में लेकर प्रकरण दर्ज कर लिया है।
महाकाल थाना क्षेत्र में रात को एक विवाद हुआ था, जिसमें होटल वाले के साथ मारपीट की गई है। उसमें तत्काल पुलिस पहुंची थी। पुलिस ने मुकदमा कायम किया है और एक आरोपी को हिरासत में लिया है। उसके रिकॉर्ड की तलाश की जा रही है और उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
सर, इसका वीडियो भी वायरल हुआ।
जी हाँ।
दो सैकड़ा से अधिक गुम हुए मोबाइल ट्रेस करके ग्वालियर साइबर सेल ने उनके मालिकों के सुपुर्द किया। बरामद मोबाइल हैंडसेट्स कीमत लगभग इक्यावन लाख रुपए से ज्यादा की जा रही है। वहीं गुम हुए मोबाइल मिलने के बाद मोबाइल मालिकों के चेहरे में खुशी देखने को मिली है।
ये एक अच्छी खुशी का मौका है जब ये साइबर सेल ग्वालियर ने केवल दो सौ ग्यारह मोबाइल, करीबन इक्यावन लाख बारह हज़ार के मोबाइल हैं ये, तो पिछले दो महीनों में बरामद किए हैं। आज हम इनको वापस कर रहे हैं और इसमें साइबर सेल की टीम के हमारी प्रभारी रजनी रघुवंशी और उनके नेतृत्वकर्ता हैं हमारे एडिशनल एस पी जो हैं ऋषिकेश मीणा साहब, डी एस पी नागेंद्र सिकरवार, ये लोगों ने, पूरी टीम ने मिलके लगातार इनकी बारे में जानकारी उठाई और इसमें हम ऐसे काफ़ी नीडी लोगों को दे रहे हैं। इसमें स्टूडेंट भी हैं, एक्स सर्विसमैन भी हैं, हमारे ऑटो चालक भी हैं, गृहिणियाँ भी हैं, जो गाय बगाए इस्तेमाल करते थे और निकल गया था ये मोबाइल। तो एक अच्छी सफलता मिली जिसमें दो सौ ग्यारह मोबाइल हम वापस कर।
आज आपको मोबाइल मिला, कैसा आपको लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है सर, काफ़ी टाइम बाद मिला है मुझे, आराम से पौने दो साल हो गए।
कब खोया था आपका मोबाइल?
ये मेरा सर खोया था हनुमान जयंती पे।
कितनी कीमत का फ़ोन था आपका और कैसा लगा आपको इतना महंगा फ़ोन जब जाने के बाद वापस मिल गया दो साल बाद?
ये फिफ्टीन थाउजेंड समथिंग था। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जब कल फ़ोन आया था तभी मतलब मेरे को बहुत खुशी हो गई थी कि मेरा मोबाइल मतलब मुझे मिलेगा।
क्या कहना चाहेंगे? करते क्या हैं आप?
हाउस वाइफ हूँ।
लोकतंत्र के चौथे स्तंभ कहे जाने वाले पत्रकार मीडिया साथियों को युवा पत्रकार संगठन से जोड़ने के लिए खास आयोजन किया जा रहा है। छिंदवाड़ा जिले सहित अन्य जिलों से भी पत्रकार इसमें शामिल होंगे। पत्रकारों के ऊपर आए दिन हो रहे झूठे मामले और राजनीतिक दलों के शिकार हो रहे मीडिया कर्मियों की आवाज बुलंद करने के लिए भी इस बैठक में चर्चाएं होंगी।
पच्चीस फरवरी दिन रविवार को युवा पत्रकार संगठन का नवीन कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा। स्थान जो है वंदना लॉन परासिया रोड में गेट नंबर दो से प्रवेश एंट्री रहेगी और बारह बजे का समय रखा गया है रजिस्ट्रेशन का। हमारे ज़िले के अन्य ज़िलों से भी पत्रकार बंधु आ रहे हैं और वो बंधुओं का सबका रजिस्ट्रेशन पहले होगा और एक बजे वोटिंग सिस्टम से अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष, सचिव, अन्य जिलों के अध्यक्ष का चुनाव होगा। और इसमें वरिष्ठों का भी योगदान है, वो हमको मार्गदर्शन देने के लिए मंचासीन होंगे और मंचासीन के बाद वो बताएंगे अपनी रूपरेखा, उनका संघर्ष कैसा रहा। तो युवा पत्रकारों को एक प्रकाश डालेंगे ताकि युवा पत्रकारों में एक ऊर्जा प्रभावित हो, उस तरीके की पत्रकारिता कर सकें। धन्यवाद।
उज्जैन के माधव नगर क्षेत्र से पिछले दस दिनों से वाहन चोरी की वारदात लगातार हो रही है। बीती रात को भी चोरों ने एक साथ तीन वाहनों के चोरी की वारदात को अंजाम दिया। घटना का एक सी सी टी वी वीडियो भी सामने आया, जिसमें चोर पल्सर का लॉक तोड़कर गाड़ी ले जाते हुए दिखाई दे रहे हैं।
माधवनगर थाना क्षेत्र में रात में तीन गाड़ियां चोरी गई हैं, जिसमें तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची थी और पुलिस ने आसपास एरिया में वीडियो फुटेज खंगाले थे। उसमें कुछ वीडियो फुटेज प्राप्त हुए हैं, उसके आधार पर हम आरोपियों को शीघ्र गिरफ्तार करेंगे।
प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में महान संत विद्यासागर जी महाराज के समाधिकरण पर कांग्रेस जनों द्वारा श्रद्धांजलि कार्यक्रम रखा गया, जिसमें पूर्व केंद्रीय मंत्री सुरेश पचौरी, महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष विभा पटेल और जैन समुदाय के लोग कांग्रेस कार्यालय में उपस्थित रहे।
महान संत शिरोमणि परम पूज्य विद्यासागर जी महाराज को विनयांजलि अर्पित करने के लिए एकत्रित हुए हैं। उनके श्री चरणों में उनकी स्मृतियों को याद करते हुए हम लोग नमन कर रहे हैं। परम पूज्य विद्यासागर जी महाराज एक ऐसे संत रहे हैं जिनको सभी समाज के लोगों ने श्रद्धा भाव से देखा है और उनका आशीर्वाद ग्रहण किया है। उनकी जो समय समय पर दी गई आशीर्वचन है वो हम सब के लिए प्रेरणादायक हैं और देश के लिए उपयोगी हैं। ऐसे महान संत समाधिस्थ हो गए हैं, ये एक अपूर्णीय क्षति है। हम सब उन्हें विनम्रतापूर्वक याद करते हुए उनके चरणों में प्रणाम करते हैं।
काटाफोर क्षेत्र के प्रसिद्ध जटाशंकर तीर्थ पर महाशिवरात्रि पर प्रस्तावित पंचकुंडात्मक शिव शक्ति महायज्ञ और सांस्कृतिक मेले की प्रशासनिक तैयारियों का अवलोकन करने क्षेत्रीय विधायक मुरली भवरा जटाशंकर तीर्थ पहुंचे। विधायक भवरा ने तीर्थ महंत बद्रीदास जी महाराज से आशीर्वाद लिया व मेला क्षेत्र का भ्रमण कर अवलोकन किया।
प्रतिवर्षानुसार जटाशंकर तीर्थ जो भगवान जटायु की तपोभूमि है, महाशिवरात्रि पर मेला लगता है, जिसमें असंख्य श्रद्धालु भगवान जटाशंकर महादेव का दर्शन करने आते हैं। मेला सुचारू रूप से संपन्न हो, इसलिए विभिन्न व्यवस्थाओं की दृष्टि से आज जटाशंकर तीर्थ पर अवलोकन किया गया। महत्वपूर्ण जो चीज़ें होने वाली है उसको किस रूप में व्यवस्थित किया जाए, इसलिए सभी लोगों से एक मार्गदर्शन भी लिया है और भविष्य में मेला व्यवस्थित रूप से संचालित हो, ये पूरा प्रयास रहेगा।
शुक्रवार दोपहर बारह बजे कलेक्टर कार्यालय शाजापुर में Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation Shajapur द्वारा दो हज़ार चौबीस पच्चीस गेहूं उपार्जन हेतु होने वाली मीटिंग का मक्सी के वेयर हाउस संचालकों ने बहिष्कार कर दिया और मीटिंग में शामिल नहीं हुए। मक्सी वेयर हाउस एसोसिएशन अध्यक्ष भरत पटेल ने बताया है कि पिछले तीन वर्षों से वेयर हाउस में गेहूं का भंडारण नहीं हो रहा, इससे वेयर हाउस संचालक परेशान हैं। और आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए mradubhashi Pradesh.